दर्भंगा में मोटर सायकिल और स्कूटी की दुनिया में धमाल विगत बाड़ा वर्षों से आपकी सेवा में तत पर विक्की टीवीएस आप क्या सूच रहे हैं जल आएं जल पाएं अपना पसंदीदा वहन विशे से सुवीधा का लाब उठाएं परतेक वहन की खरीद पर एक सुनिश्चित उफ़ार कुशल इंजिनियर के दुआरा सर्विस की उत्तम वैवास था पहले से बहतर माईलेज के साथ आप चाहे तो लोन पर भी एक घंटे में गारी ले सकते हैं आए और हातो हात अपने पसंदीदा वहन को घर ले जाए ग्रहांकों की सुवीधा के ल ठंड से लोग बेहाल नजरा रहे हैं ठंड से बचने के लिए नगर आयुक्त कुमार गौरव के आदेश पर सहरी छेतर में कुल 40 अस्थलोप को चिनहित कर अलाव की बेबस्था की जानी है जोन 1 के 13 अस्थान जोन 2 के 13 अस्थान और जोन 3 के 14 अस्थलोप चिनहित किया गय है जहां नगर निगम की ओर से इन सभी अस्थलोप पर अलाव के लिए रोज 20 किलो लकरी दी जाती है यह लकरी कुछी घंटों में जल कर खत्म हो जाती है ऐसे में लोगों का कहना है कि नगर निगम अलाव के नापर सिब खाना पूरती कर रही है बंगाली टोला के ससांग ने कहा कि इस कराके की ठंड में 20 किलो लकरी दो से तीन घंटे में ही जल जाती है देर रात राश्ते से गुजरने बाले लोगों को अलाव का लाव नहीं मिल पाता है नगर निगम अलाव जलाने के नाम पर सिर्फ खाना पूरती करता है वहीं हर्स जा ने कहा कि नगर निग जगों पर लखरी की है क्च्छा लखरी होने के कारण समुचित आग नहीं जल पाती है जिन जगों पर सूखी लखरी गिराई जाती है वहां लखरी का मात्रा कम होने के कारण selling 10-2000 में एक से दो घंटे में ही लखरी जल कर खाक हो और नगर निगम के तहट कि यह जलावन का विवस्ता किया गया है और इसमें जो है जो है जो भी पबलिक है चोट पे चवराया पे सभी को मानने जिए एक समाश सेवा के तहट इसका जो है खंड से बचने के लिए तारहा परकिरिया नगर निगम के दुआरा किया गया है लेकिन इसमें 20 क्लो अगर आपको इंवको पता है महलें तो किलो का जानकारी एम एडि हम ढर दने के लिये संक तो हम दीए हैं आप के अनुसार क्या है हैंाया यह संपान से चे के जी होगी लकरी और खुछ जलाते हैं अपने से जो हम लोग को मिला है हम लोग भनी भाती यहाँ पर ये इसका लाब ले रहा हैं लेकिन जो ट्रेक्टर ड्राइवर और जो ये बोले हैं तो बिल्कुल गलत बोले हैं वहीं नगर परवंधक अजहर हुसेन ने बताया कि ठंड के मदे नजर 40 अस्थलों पर अलाव की बेबस्ता की गई है सभी और 44 वाड में लक्री उपलब्ध कराई गई है जो रत के मताबिक अन अस्थलों पर भी अलाव जलाने की बेबस्ता की जाएगी